आज दाउटनेट आप डाउटनेट पर अपने सभी गनित, रसायन, विज्यान, भौतक विज्यान और जी विज्यान के डाउट्स का करो सपाया। बस प्रशन के फोडो कीचो, एची प्रशन को क्रॉप करो और तुरत विडियो सिलीशन पाऊ। अभी राउटनोट करें। उपश्थिती में वाल्डन प्रतिलोमन SN2 क्रिया बिधी द्वारा प्रकास सक्रिया हेलाइट देते हैं। बेटा कार्बन परमाण। पर बिशम समू, बेटा कार्बन और संत्रिप्त का तथा अलफा कार्बन परमाण। पर C double bond O समू की उपश्थिती SN2 क्रिया बिधी का समर्थन करती है। मतलब electron withdrawing group EWG group आपे से क्या होगा उस अभिक्रिया का दर बढ़ जाता है। ठीके, एलिल हेलाइट्स तथा बेंजिल हेलाइट्स SN1 तथा SN2 अभिक्रिया देते हैं। एलिल हेलाइट SN2 क्रिया बिधी भी देता है। बेंजिल हेलाइट्स में और्थो तथा पाराइश्थितियों में EDG electron donating group SN1 क्रिया बिधी का समर्थन करता है। जबकि क्रिया बिधी का समर्थन करता है निम्न मेंसे SN2 अभिक्रिया देगा। तो सबसे पलिवाद सबकुस्तव को प्रस्ण नहीं बता दिया गया है कि SN2 अभिक्रिया, SN2 को क्या पूरा बोलते हैं। द्वी आरविक नाभिक्स नहीं प्रतिय अभिक्रिया कहते हैं। और इसमें जो अभिक्रिया का दर होता है, वो किस पर निर्भर करता है। वो निर्भर करता है संकर्मन अवस्था पे। यानि कि वहाँ पर जो अलकाइल हेलाइड होगा। तो वहाँ से क्या होगा। अभिकरिया के नुग्यों फाइल के सांद्रता प्राधारित अभिकरिया का संक्रमण अवस्था का वेग के निर्मार द्वारा होती है यानि कि ध्यान दिजीगा पोलर एप्रोटिक बिलाय के उपस्तितिम अभिकरिया होता है जिसे मालेगे यह हमारा alkylilide है जब नाविक्स नहीं किसे अभी किरिया कराते हैं तो यह नाविक्स नहीं क्या करेगा पीछे से जाके आटाइक करेगा और एक पाँच बंद संक्रमन अवस्था का एक intermediate बनाता है पाँच बंद का जैसे यह वहला एक्स हो गया और पीछे से जाके अटाइक करेगा हमको पता है कि पांच बंद ज्यादा अस्थाई नहीं होता है इसमें से कोई एक बंद तूटेगा तो एक सहट करके यह नाभीच नहीं जुड़ जाएगा और एकस यहां से बाहर निकल जाएगा यह बंद बन जाएगा और यह अभिकरिया का दर देख चाहेगे तो अभिकरिया कादर कौन सा कारबस के लिए हो गा तो 1 १ कर्बन का सबसे ज्यादा माना जाएगा फिर 2 degree carbon का और फिर 3 degree carbon का क्योंकि जिस carbon पे जितना ज़्यादा group होगा न उसमें क्या होगा त्रेपिमिया पाधा हुच्पन होगा इस वज़ा से 1 degree carbon सबसे ज़्यादा अस्थाई माला जाएगा फिर 2 degree और फिर 3 degree और कहा रहा है कि जिस अभिकिरिया में अगर EWG group आ जाएगा EWG electron withdrawing group आ जाएगा तो अभिकिरिया का दर क्या होगा withdrawing group आ जाएगा से अभिकिरिया का दर पढ़ेगा और EDG आने से अभिकिरिया का दर घटने लगेगा EWG electron घनतों को घटाता है और EDG electron घनतों को बढ़ाता है तो चलिए देखते हैं C2H5BR C2H5BR जो है यह SN2 अभिकिरिया में आएगा क्योंकि यह 1 degree यह 1 degree हलाइड है तो 1 degree हलाइड क्या होगा SN2 अभिकिरिया जो देगा यहाँ पर देखिए यह 2 degree हलाइड है यह oxygen oxygen कैसा होता है plus M group होता है electron donating group होता है तो यह SN2 अभिकिरिया को परदर्शित नहीं करेगा इसके दर को कम कर देगा तो यह SN1 अभिकिरिया में भाग लिने लेगा ठीके यह देखे ketonic समू आ जाने से अभिकिरिया का दर SN2 का समर्थल करते है प्रस्ना में ही बोल दिया गया था क्योंकि ketonic समू क्या होता है EWG group होता है EWG group होता है जो SN2 के अभिकिरिया के दर को बढ़ा देगा ठीके और यह देखिए methyl group है 3 degree methyl है तो देखिए यहां पर मैं इसका सरस्ना बना जेता हूँ इस carbon पर 3 methyl group है CH3, CH3, CH3 CH3, CH3, CH3 और इस CH2 से जब यहार हटाएंगे तो कार्बोधनाइन बनेगा और इस कार्बोधनाइन का क्या होगा विश्थापन हो जाता है और विश्थापन होने से देखिए CH3, CH3, CH2 यानि यहां पर प्लस 4 जा जाएगा तो यह कार्बोधनाइन 3 डिगरी बन जाएगा जो कि ज़्यादा अस्थाई है यह SN1 को फेवर करेगा तो SN1 हमसे नहीं पूछा गया है हमसे क्या पूछा गया था SN2 यहां पर मिल्टेक होगे यह SN1 होगा क्योंकि ऑक्सिजन जो है न यह क्या होता है प्लस M होता है EDG गुरूप होता है EDG गुरूप होता है electron donating group तो SN1 होगा तो SN वाला अभिकरिया नहीं होगा हमसे पूछा गया SN2 के लिए SN2 कौन वाला अभिकरिया देगा यह दे देगा पाला वाला और तिसरा वाला तो पाला तिसरा कौन तांसर है option number B I hope आपको यह concept समझ में आया होगा Thank you